मन की बात ने वर्स 2020 में अपना आधा सफर अब पूरा कर लिया है इस दोरान हमने अनेक विश्यों पर बात की स्वाभाविक है कि जो बैस्विक महामारी आई मानव जाती पर जो संकट आया उस पर हमारी बात्चित कुछ ज़्यादा ही रही लेकिन इन दिनों मैं देख रहा ह लगातार लोगों में एक विशय पर चर्चा हो रही है कि आखिर ये साल कब बितेगा कोई किसी को फोन भी कर रहा है तो बात्चित इसी विशय से शुरू हो रही है ये साल जल्दी क्यों नहीं बित रहा कोई लिख रहा है दोस्तों से बात कर रहा है कह रहा है कि ये साल बस लोग यही चाहते हैं कि किसी भी तरह से ये साल जल्द से जल्द बित जाए। साथियों, कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है। हो सकता है, ऐसी बात्चीज के कुछ कारण भी हो। छे-सात महना पहले ये हम कहां जानते थे कि कोरोना जैसा संकट आएगा और इसके खलाफ ये लड़ाई इतनी लंबी चलेगी। ये संकट तो बनाई हुआ है, उपर से देश में नीत नई चुनवतियां सामने आती जा रही है। अभी कुछ दिन पहले देश के पूर्वी शोर पर साइकलोन अमफान आया, तो पस्षिमी शोर पर साइकलोन निसर गाया, कितने ही राज्यों में हमारे किसान भाय बहन टीडी दल के हमले से परिशान है, और कुछ नहीं, तो देश के कही हिस्सों में छोटे-छोटे भुकम रुखने का ही नाम नहीं ले रहे हैं, और इन सब के बीच हमारे कुछ पड़ोसियां द्वारा जो हो रहा है, देश उन चुनोतियों से भी निपट रहा है, वाकई एक साथ इतनी आपदाए हैं, इस स्तर की आपदाए हैं, बहुत कम ही देखने सुनने को मिलती हैं, हाला त यो मुश्किले आती हैं, संकट आते हैं, लेकिन सवाल यही है, कि क्या इन आपदाओं की बजह से हमें, साल 2020 को खराब मान लेना चाहिए, क्या पहले के छे महने जैसे बीते हैं, उसकी बजह से यह मान लेना, कि पुरी साली ऐसा है? पही सोचना सही है. जी नहीं. मेरे पहरे देशवासियों बिलकुल नहीं. एक साल में एक चनोती आए या पचास चनोती आए नंबर कम ज़्यदा होने से वो साल खराब नहीं हो जाता. भारत का इतिहास ही आपदाओं और चुनोतियों पर जीत हासिल कर और ज्यादा निखर कर निकलने का रहा है सैंक्डों वर्सों तक अलग-अलग आकरांताओं ने भारत पर हमला किया उसे संक्टों में डाना लोगों को लगता था कि भारत की संवरचना ही नष्ट हो जाएगी भारत की संस्कृती ही सबापत हो जाएगी लेकिन इन संक्टों से भारत और भी भव्य होकर सामने आया साथियों हमारी यहां कहा जाता है स्रजन शास्वत है स्रजन निरंतर है चल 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 बहती क्या कहती गंगा धारा युग यूग से बहता आता यह पुन्य प्रवाह हमारा उसी गित में आगे आता है क्या उसको रोक सकेंगे मिटने वाले मिट जाएं कंकड पत्थर की हस्ती क्या बाधा बनकर आये भारत में भी जहां एक तरब बड़े बड़े संकट आते गए वहीं सभी बाधाओं को दूर करते हुए अनेकों अनेक स्रिजन भी हुए नए साहित्य रचे गए नए अनुसंधान हुए नए सिध्धांद गड़े गए यानि संकट के दवरान भी हर क्षेत्र में स्रिजन की प्रक्रिया जारी रही और हमारी संस्कृती पुस्पीत पलवित होती रही देश आगे बढ़ता ही रहा भारत ने हमेशा संकटों को सफलता की सीध्यों में परिवर्तित किया है इसी भावना के साथ हमें आज भी इन सारे संकटों के बीच आगे बढ़ते ही रहना है आप भी इसी विचार से आगे बढ़ेंगे एक सो तीस करोड देश वासी आगे बढ़ेंगे तो यही साल देश के लिए नए किरतिमान बनाने वाला साल साबित होगा इसी साल में देश नए लक्ष प्राप्त करेगा नई उडान भरेगा नई उचाईयों को छूएगा मुझे पुरा विश्वास एक सो तीस करोड देश वास्यों की शक्ति पर है आप सब पर है इस देश की महान परंपरा पर है मेरे प्यारे देश वास्यों संकट चाहे जितना भी बड़ा हो भारत के सहुषकार निश्वार्थ भाव से सेवा की प्रेणा देते हैं भारत ने जिस तरह मुश्किल समय में दुनिया की मदद की उसने आज शान्ति और विकास में भारत की भूमिका को और मजबूत किया है दुनिया ने इस दोरान भारत की विश्व बंदूत्व की भावना को भी महसूस किया है और इसके साथ ही दुनिया ने अपनी संप्रभूता और सीमाओं की रक्षा करने के लिए भारत की ताकत और भारत के कमिट्मेंट को भी देखा है लदाख में भारत की भूमी पर आँख उठा कर देखने वालों को करारा जवाब मिला है भारत मित्रता निभाना जानता है तो आँख में आँख डाल कर देखना और उचीत जवाब देना भी जानता है हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मा भारती के गवरों पर आच नहीं आने देंगे साथियों लदाख में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए है उनके शावरिय को पुरा देश नमन कर रहा है सरधांजली दे रहा है पुरा देश उनका कृतग्या है उनके सामने नतमस्तक है इन साथियों के परिवारों के तरह ही हर भारती हैं इने खोने का दर्द भी अनुहो कर रहा है अपने वीर सपुतों के बलिदान पर उनके परिजनों में गर्व की जो भावना है देश के लिए जो जजबा है यही तो देश की ताकत है आपने देखा होगा जिनके बेटे शहीद हुए वो माता पिता अपने दूसरे बेटों को भी घर के दूसरे बच्चों को भी सेना में भेजने की बाद कर रहे हैं बिहार के रहने वाले शहीत कुंदर कुवार के पिताजी के शब्दतों कानों में गूंज रहे हैं वो कह रहे थे अपने पूतों को भी देश की रक्षा के लिए सेना में भेजूंगा यही होसला हर शहीत के परिवार का है वास्तों में इन परिजनों का त्याग पुझनी है भारत माता की रक्षा के जिस संकल्प से हमारे जवानों ने बलिदान दिया है उसी संकल्प को हमें भी जीवन का धेव बनाना है हर देश वासी को बनाना है हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिससे सीमाओं की रक्षा के लिए देश की ताकत भड़े देश और अधिक सक्षम बने देश आत्म निर्भर बने यही हमारे शहीदों को सच्ची सद्धान ले भी होगी मुझे असम से रजिनी जी ने लिखा है कि उन्होंने पुर्वी लदाक में जो कुछ हुआ वो देखने के बाद एक प्रण दिया है प्रण यह कि वो लोकल ही खरिदेंगे इतना ही नहीं लोकल के लिए वो कल भी होगी ऐसे संदेश मुझे देश के हर कौने से आ रहे हैं बहुत से लोग मुझे पत्रा लिख कर बता रहे हैं कि वो इस और बढ़ चले हैं इसी तरह तमिन्दाडू के मदूरई से मोहन रामामूर्थी जी ने लिखा है कि वो भारत को डिफेंस के ख्षेतर में आत्मंदेर भर बनते हुए देखना चाहते हैं साथियों आजादी के पहले हमारा देश डिफेंस सेक्टर में दुनिया के कई देशों से आगे था हमारे यहाँ अनेको ओर्डिनन्स फेक्टरिया होती थी उस समय कई देश जो हमसे बहुत पीशे थे वो आज हमसे आगे है आजादी के बाद डिफेंस सेक्टर में हमें जो प्रयास करने चाहिए थे हमें अपने पुराने अनुभवाओं का जो लाब उठाना चाहिए था हम उसका लाब नहीं उठा पाए लेकिन आज डिफेंस सेक्टर में टेक्नोलोजी के खेतर में भारत आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास कर रहा है भारत आत्म निर्भरता के तरफ कदम बढ़ा रहा है साथियों कोई भी मिशन पीपल्स पार्टिसिपेशन जन भागी दारी के बीना पूरा नहीं हो सकता सफल नहीं हो सकता इसलिए आत्म निर्भर भारत के दिशा में एक नागरिक के तोर पर हम सबका संकल्प समर्पण और सहयोग बहुत जरूरी है अनिवारिया है आप लोकल खरीदेंगे लोकल के लिए वोकल होंगे तो समझे आप देश को मजबूत करने में अपने भूमी का निभा रहे हैं ये भी एक तरह से देश की सेवाही है आप किसी भी प्रोफेशन में हो हर एक जगह देश सेवा का बहुत स्कोप होता ही है देश की आवशक्ता को समझते हुए जो भी कार्य करते हैं वो देश की सेवाही होती है आपकी यही सेवा देश को कहीं न कहीं मजबूत भी करती हैं और हमें ये भी याद रखना है हमारा देश जितना मजबूत होगा दुनिया में शांती की संभावनाए भी उतनी ही मजबूत होगी हमारी यहां कहा जाता है विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परिशाम परिपीड नाय खलत से साध हो विप्रितम एतत ग्यानाय दानाय चरक्षणाय अर्थात अगर स्वभाव से दुष्ट है तो विद्या का प्रयोक व्यक्ति विवाद में धन का प्रयोक गमन में और ताकत का प्रयोक दूसरों को तकलीफ देने में करता है लेकिन सज्जन की विद्या ज्ञान के लिए धन मदद के लिए और ताकत रक्षा करने के लिए इस्तमाल होती है भारत ने अपनी ताकत हमेशा इसी भावना के साथ इस्तमाल की है भारत का संकल्प है भारत के स्वाभिमान और संप्रभुता की रक्षा भारत का लक्ष है आत्म निर्भर भारत, भारत की परंपरा है भरोसा, मित्रता, भारत का भाव है बंदूता, हम इनी आदर्सों के साथ आगे बढ़ते रहेंगे. मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना के संकटकाल में देश लोकडाउन से बहार निकल आया है. अब हम अनलोक के दोर में हैं. अनलोक के समय में दो बातों पर भावत फोकस कर रहा है. कोरोना को हराना और अर्थ वबस्ता को मजबूत बनाना, उसे ताकत देना. साथियों, लोकडाउन से ज़्यादा सतर्कता हमें अनलोक के दोरान बरतनी है. आपकी सतर्कता ही आपको कोरोना से बचाएगी. इस बात को हमेशा याद रखे कि अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं, दो गज की दुरी का पालन नहीं करते हैं, या फिर दूसरी जरूरी सावधानिया नहीं बरते हैं, तो आप अपने साथ साथ दूसरों को भी जोखिम में डाल रहे हैं. खास तोर पर घर के बच्चों और बुजुर्गों को, इसलिए सभी देशवासियों से मेरा निवेदन है, और ये निवेदन में बाहर बाहर करता हूँ, और मेरा निवेदन है कि आप लाप परवाही मत बरती हैं, अपना भी ख्याल रखिये और दूसरों का भी चाथियों. अनलॉक के दौर में बहुत सी ऐसी चीजे भी अनलॉक हो रही हैं, जिन में भारत दसकों से बंदा हुआ था। में जकड़े इस सेक्टर को आजहादी मिलेगी, इससे आत्म निरभर भारत के अभियान को न केवल गती मिलेगी, बलकि देश टेक्नोलोजी में भी एडवांस बनेगा। में एक तरफ किसानों को अपनी फसल कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजादी मिली हैं, वहीं दूसरी तरफ उन्हें अधिक रोण मिलना भी सुनिश्चित हुआ है। ऐसे अनेक शित्र हैं जहां हमारा देश इन सब संकटों के बीच एतिहासिक निर्णे लेकर विकास के नए रास्ते खोल रहा है। मेरे प्यारे देश वासियों, हर महिने हम ऐसी खबरे पढ़ते और देखते हैं जो हमें भावुक कर देती हैं। यह हमें इस बात का स्मरण कराती हैं कि कैसे हर भारतिय एक दूसरे की मदद के लिए तत्पर है। वो जो कुछ भी कर सकता है उसे करने में जुटा है। अरुनाचल प्रदेश की एक ऐसी ही प्रेरक कहानी मुझे मीडिया में पढ़ने को मिली। यहां सियान गिले के मिरेम गाउं ने वो अनोखा कारे कर दिखाया जो समूचे भारत के लिए एक मिसाल बन रहा है। इस गाउं के कई लोग बाहर रहकर नोकरी करते हैं। गाउंवालों ने देखा कि कुरोना महमारी के समय ये सभी अपने गाउं के और लोट रहे हैं। ऐसे में गाउं वालों ने पहले से ही गाउं के बाहर क्वारंटीन का इंतजाम करने का फैसला किया उन्होंने आपस में मिलकर गाउं से कुछी दुरी पर 14 अस्थाई जोपडिया बना दी और ये ताय किया कि जब गाउं वाले लोटकर आएंगे तो उन्हें इनी जोपडियों में कुछ दिन क्वारंटीन में रखा जाएगा उन जोपडियों में साउचारे, बिजली, पानी समेथ, दैनीक जरूरत की हर तरह की सुविधा उपलब्त कराएगी जाहिर है, मिरेम गाउं के लोगों के इस सामुहिक प्रयास और जागुरूता ने सबका ध्यान अपनी और आकर्शित कर लिया साथियों, हमारी यहां कहा जाता है अर्थात, जैसे कपूर आग में तपने पर भी अपनी सुगंद नहीं छोडता वैसे ही अच्छे लोग आपदा में भी अपने गूर, अपना स्वभाव नहीं छोडते आज हमारे देश की जो स्रम शक्ती है, जो स्रमिक साती है वो भी इसका जीता जागता उधारन है आप देखिए, इन दिनों हमारे प्रवाशी स्रमिकों की ऐसी कितनी ही कहानिया आ रही है जो पुरे देश को प्रेणा दे रही है यूपी के बारा बंकी में गाउं लोटकर आए मजदरों ने कल्याणी नदी का प्राकरोतिक स्वरुख लोटाने के लिए काम शुरू कर गया नदी का उधार होता देख आस्पास के किशान, आस्पास के लोग भी उत्साइथ है गाउं में आने के बाद क्वारन्टीन सेंटर में रहते हुए आइसोलेशन सेंटर में रहते हुए हमारे स्रमिक साथ्यों ने जिस तरह अपने कौशल्य का इस्तमाल करते हुए अपने आसपास के स्थित्यों को बढ़ला है वो अध्भूद है लेकिन साथ्यों ऐसे कितने ही किस्से कहानिया देश के लाखों गाउं के हैं जो हम तक नहीं पहुँच पाए हैं जैसा हमारे देश का स्वभाव है मुझे विश्वास है जातियों कि आपके गाउं में भी आपके आसपास भी ऐसी अनेग घटनाई गटी होगी अगर आपके ध्यान में ऐसी बात आई है तो आप ऐसी प्रेरग घटना को मुझे जुरूर लिखिए संकट के इस समय में इस सकारात में घटना आए ये कहानिया औरों को भी प्रेरा देगी मेरे प्यारे जैसवास्यों कोरोना वाइरस ने निस्षित रुप से हमारे जीवन जीने के तरीकों में बढ़ला उला दिया है मैं लंदन से प्रकासित फाइनांशल टांश में एक बहुती दिल्चस्प लेक पड़ रहा था इसमें लिखा था कि कोरोना काल के दौरान अद्रक हलबी समेत दूसरे मसालों के मांग एशिया के अलावा अमेरिका तक में भी बढ़ गई है पूरी दुनिया का ध्यान इस समय अपनी इम्मिनीटी बढ़ाने पड़ है और immunity बढ़ाने वाले इन चीजों का समन हमारे देश से है हमें इनकी खासियत विश्व के लोगों को ऐसी सहज और सरल भासा में बतानी चाहिए जिसे वे आसानी जे समझ सकें और हम एक healthier planet बनाने में अपना योगदान दे सकें मेरे प्यारे देश वासियों कोरोना जैसा संकट नहीं आया होता तो शायद जीवन क्या है जीवन क्यों है जीवन कैसा है हमें शायद ये याद ही नहीं आता कई लोग इसी वजह से मानसिक तनावों में जीते रहे हैं तो दूसरी और लोगों ने मुझे ये भी शेयर किया है कि कैसे लॉकडाउन के दौरान खुशियों के छोटे-छोटे पहलू भी उन्होंने जीवन में री-डिस्कवर किये हैं कई लोगों ने मुझे पारमपारी इंडोर गेम्स खेलने और पूरे परिवार के साथ उसका आनन लेने के अनुभव वेजे हैं साथियों हमारे देश में पारमपारी खेलों की बहुत समरुद्ध विरासत रही है जैसे आपने एक खेल का नाम सुना होगा पचीसी यह खेल तमिनाडू में पल्नान नुंगली करणाटक में अली गुली मने और आंद पुदेश में वामन गुंटलू के नाम से खेला जाता है यह एक प्रकार का स्ट्रेटेजी गेम है जिसमें एक बॉर्ड का उप्योग किया जाता है इसमें कई खांचे होते हैं जिनमें मौझूद गोली या बीच को खिलाडियों को पकरना होता है कहा जाता है कि यह गेम दक्षिन भारत से दक्षिन पूर्वे एशिया और फिर दुनिया में फैला है साथियों आज हर बच्चा साब सीडी के खेल के बारे में जानता है लेकिन क्या आपको पता है कि यह भी एक भारतिये पारंपारी गेम का ही रूप है जिसे मोक्षपाटम या परंपदम कहा जाता है हमारी यहां का एक और पारंपारी गेम रहा है गुट्टा बड़े भी गुट्टे खेलते हैं और बच्चे भी बस एक ही साइज के पांच छोटे पत्थर उठाएं और आप गुट्टे खेलने के लिए त्यार एक पत्थर हवा में उछा लिए और जब तक वो पत्थर हवा में हो आपको जमीन पर रखे बागे पत्थर उठाने रहते हैं आम तोर पर हमारे यहां इंडोर खेलों में कोई बड़े साधनों की जरूर नहीं होती है कोई एक चौग या पत्थर ले आता है उसे जमीन पर ही कुछ लगी रेखी देता है और फिर खेल शुरू हो जाता है जिन खेलों में डाइस की जरूरत परती है कोडियों से या इमली के बीच से भी काम चल जाता है साध्यों मुझे मालूम है आज जब मैं ये बात कर रहा हूँ कितने ही लोग अपने बच्पन में लोट गए होंगे कितनों को ही अपने बच्पन के दिन याद आ गए होंगे मैं यही कहूंगा कि उन दिनों को आप भूले क्यों है उन खेलों को आप भूले क्यों है मेरा घर के नाना नानी दादा दादी घर के भुजुद्गों से आग रहे हैं कि नई पीडी में ये खेल आप अगर ट्रांसपर नहीं करेंगे तो कौन करेगा जब ऑनलाइन पढ़ाई की बात आ रही है तो बैलेंस बनाने के लिए आउनलाइन खेल से मुक्ति पाने के लिए भी हमें ऐसे करना ही होगा हमारी युवापीडी के लिए भी हमारे स्टार्ट अप्स के लिए भी यहां एक नया अवसर है और मजबूत अवसर है हम भारत के पारमपारिक इंडोर गेम्स को नए और आकर्शक ग्रूप में प्रस्थूत करें उनसे जुड़ी चीजों को जुटाने वाले सप्लाई करने वाले स्टार्ट अप्स बहुत पप्लर हो जाएंगे और हमें ये भी याद रखना है हमारे भारतिय खेल भी तो लोकल है और हम लोकल के लिए बोकल होने का प्रण पहले ही ले चुके हैं और मेरे बाल सखा मित्रों हर घर के बच्चों से मेरे नन्य साथियों से भी आज मैं एक विशेस आग्रह करता हूँ बच्चे आप मेरा आग्रह मानेंगे न देखिए मेरा आग्रह है कि मैं जो कहता हूँ आप जुरूर करिए एक काम करिए जब थोड़ा समय मिले तो माता पिता से पूछ कर मोबाईल उठाईए और अपने दादा दादी नाना नानी या घर में जो भी बुजूर्ग है उनका इंटर्व्यू रेकॉर्ड किरिए अपने मोबाईल फॉन में रेकॉर्ड करिए जैसे आपने टीवी पर देखा होगा न कैसे पत्रकार इंटर्व्यू करते हैं बस वैसा ही इंटर्व्यू आप कीजिए और आप उनसे सवाल क्या करेंगे मैं आपको सुझाव देता हूँ आप उनसे जुरूर पूछिए कि वो बच्पन में उनका रहन सन कैसा था वो कौन से खेल खेलते थे कभी नाटक देखने जाते थे सिनेमा देखने जाते थे कभी छुटियों में मामा के घर जाते थे कभी खेत खलिहान में जाते थे तो हर कैसे मनाते थे बहुत से बातें आप उनको पूछ सकते है उनको भी 40-50 साल 60 साल पुनानी अपनी जिन्दिगी में जाना बहुत आनंद देगा और आपके लिए 40-50 साल पहले का हिंदुस्तान कैसा था आप जहां रहते हैं वो इलाका कैसा था वहाँ परिशर कैसा था लोगों के तौर तरीके क्या थे सब चीजें बहुत आसानी से आपको सीखने को मिलेगी जानने को मिलेगी और आप देखें आपको बहुत मजाएगा और परिवार के लिए एक बहुत ही अमुल्य खजाना एक अच्छा विडियो आल्बम भी बन जाएगा साथियों ये सत्य है कि आत्मकथा या जीवनी आटोबायोग्राफी या बायोग्राफी इतिहास की सच्चाई के निकर जाने के लिए बहुत ही उपयोगी माध्यम होती है आप भी अपने बड़े बुजूरों से बाते करेंगे तो उनके समय की बातों को उनके बच्पन उनके युवाकाल की बातों को और आसानी से समझ पाएंगे ये बहतरीन मोका है कि बुजूर्ग भी अपने बच्पन के बारे में उस दौर के बारे में अपने घर के बच्चों को बताएं साथियों देश के एक बड़े हिस्से में अब मौनसुन पहुँच चुका है इस बार बारिस को लेकर मौसम विज्ञाने भी बहुत उत्साहित है बहुत उमीद जता रहा है बारिस अच्ची होगी तो हमारे किसानों की फसले अच्ची होगी वातावन भी हरा भरा होगा बारिस के मौसम में प्रकुर्टी भी जैसे घुट को रीजुविनेट कर लेती है मानो प्रकुर्टिक संसादनों का जितना दोहन करता है प्रकुर्टी एक तरह से बारिस के समय उनकी भरभाई करती है रीफिलिंग करती है लेकिने रीफिलिंग तभी हो सकती है जब हम भी इसमें अपनी धर्ती मां का साथ दे अपना दाइत्व निभाएं हमारे द्वारा किया गया थोड़ा सा प्रयास प्रकृती को, परियावरन को बहुत मदद करता है हमारे कई देश्वासी तो इसमें बहुत बड़ा काम कर रहे है करणाटक के मंदावली में एक 80-85 साल के बुजूर्ग है कामे गवड़ा जी कामे गवड़ा जी एक साधारन किसान है लेकिन उनका व्यक्त्वित भहुत असाधारन है उन्होंने ऐसा काम किया है कि कोई भी आश्चिर में पड़ जाएगा 80-85 साल के कामे गवड़ा जी अपने जानवरों को चराते हैं लेकिन साथ-साथ उन्होंने अपने क्षेत्र में नए तालाब बनाने का भी बिड़ा उठाया हुआ है वे अपने इलाके में पानी की समस्याओं को दूर करना चाहते हैं इसलिए जल सवरक्षन के काम में छोटे-छोटे तालाब बनाने के काम में जुटे हैं आप हैरान होंगे कि 80-85 वसके कामे गवड़ा जी अब तक 16 तालाब खोच चुके हैं अपनी मेहनत से, अपने परिश्रम से हो सकता है कि जो तालाब उन्हों ने बनाए हैं, वो बहुत बड़े रहों लेकिन उनका ये प्रयास बहुत बड़ा है आज पूरे इलाके को इन तालाबों से एक नया जीवन मिला है साथियों, गुजरात के वरोद्रा का भी एक उधान बहुत प्रेरक है यहां जीला प्रशासन और स्थानिय लोगों ने मिलकर एक दिलचर्ष पर मुहिम चलाई है इस मुहिम की वज़े से आज बड़ोद्रा में एक हजार स्कुलों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग होने लगी है एक अनुमान है कि इस वज़े से हर साल अवसतन करीब दस करोल लीटर पानी बेकार बह जाने से बचाये जा रहा है साथियों इस बरसात में प्रकूरती की रक्षा के लिए परियावरण की रक्षा के लिए हमें भी कुछ इसी तरह सोचने की कुछ करने की पहल करनी चाहिए जैसे कही स्थानों पर गणेश चतुर्थी को लेकर तहिया या शुरू होने जा रही होगी क्या इस बार हम प्रयास कर सकते हैं कि एको फ्रेंडली गनेश जी की प्रतिमाये बनाएंगे और उन्हीं का पूजन करेंगे क्या हम ऐसी प्रतिमाओं के पूजन से बच सकते हैं जो नदी तालाबों में विसरजित किये जाने के बाद जल के लिए जल में रहने वाले जीव जन्तों के लिए संकड बन जाती हैं मुझे विश्वास है आप ऐसा जरूर करेंगे और इन सब बातों के बीश हमें ये भी ध्यान रखना है कि मौनसून के सीजन में कई बिमारिया भी आती है कोरोना काल में हमें इन से भी बचकर रहना है अवर्वेजिक आउसे दियां, काड़ा, गर्म पानी इन सब का इस्थमाल करते रहिए, स्वस्त रहिए मेरे प्यारे देश्वासियों आज 28 जून को भारत अपने एक बुद्पूर्व प्रधान मंतरी को स्वधाजली दे रहा है जिनोंने एक नाजुक दौर में देश का नेतुर्त्व किया हमारी ये पूर्व प्रधान मंतरी स्री पीवी नरसे राव जी की आज जन्म शताब्दी वर्ष की शुरुवात का दीन है जब हम पीवी नरसे राव जी के बारे में बात करते हैं तो स्वाभायू की रूप से राजनेता के रूप में उनकी शवी हमारे सामने उभरती है लेकिन ये भी सच्चाई है तो बानेक भाषाऊ को जानते थे भारतीय ओर विदेशी भाषाएं बोल लेते थे वे एक और भारतीय मुल्यों में रचय वैसे थे तो दूसरी और उने पश्यार के साइकते और विज्ञान का भी ज्ञान था वे भारत के सबसे अनुभवी नेताउमस एक थे लेकिन उनके जीवन का एक और पहलूपी है और वो लिखनी है हमें जानना भी चाहिए सात्यों नर्शे महराव जी अपनी किशोर आवस्ता में ही स्वतंतरता अंदोलन में सामीन हो गए थे जब हैदराबाद के निजाम ने बंदे मात्रम गाने की अनुमती देने से निकार कर दिया था तब उनके खलाब आंदोलन में उन्होंने भी सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था उस समय उनकी उम्र सिर्फ 17 सार थी छोटी उमर से ही स्रिमान नर्शे महराव अन्याय के खलाब आवाज उठाने में आगे थे अपनी आवाज बुलन करने में कोई कोर कसर बाके नहीं छोड़ते थे नर्शे महराव जी की त्यास को भी बहुत अच्छी तरह समझते थे बहुती साधान प्रुष्ट भुमी से उड़कर उनका आगे बढ़ना सिक्षा पर उनका जोड सिखने की उनकी प्रवुती और इन सब के साथ उनकी नेतुरत और शम्ता सब कुछ मरनी है मेरा आग्र है कि नर्शे महराव जी की जन्मस्टताब्दी वर्ष में आम सभी लोग उनके जीवन और विचारों के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानने का प्रयास करे मैं एक बार फिर उन्हें अपने स्रद्धान ले अर्पित करता हूँ मेरे पैरे देशवासियों इस बार मन की बात में कई विशों पर बात हुई अगली बार जब हम मिलेंगे तो कुछ और नए विशों पर भात होगी आप अपने संदेश अपने इनोवेटिव आइडियाज मुझे जरूर भेजते रहिए हम सम मिलकर आगे बढ़ेंगे और आने वाले दिन और भी सकारात्मक होंगे जैसा कि मैंने आज शुरू में कहा हम इसी साल हैनि 2020 में ही बहतर करेंगे आगे बढ़ेंगे और देश भी नई उचाईयों को छुएगा मुझे भरोसा है कि 2020 भारत को इस दसक में एक नई दिशा देने वाला वर्ष शाबित होगा इसी भरोसे के लेकर आप भी आगे बढ़िये स्वस्त रहिए सकारात्मक रहिए इनी सुब कामनाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नवश्कार